हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम 29 दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस EVS के करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, कक्षा 5वीं में किसका वन अध्याय पर चर्चा करते हुए शिक्षक ने सूर्यमणि का एक सच्चा किस्सा सुनाया जिसने तोरंग नामक एक केंद्र की शुरुआत की थी। तो आपका पहले का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए और डी, भूमि और आजीविका के मुद्दे, कुडुक संस्कृति के मुद्दे या समस्याएं। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, the spirit of team work is learned from which of the following. Team work की भावना निम्नलिखित में से किससे सीखी जाती है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, परिवार, समाज और खेल, फैमिली, सोसाइटी एंड स्पोर्ट्स। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, which of the following is not a social insect. निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक कीट नहीं है? तो आपका थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बीटल, इसको भृंग कहते हैं हिंदी में। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, Valsad town is located in which direction from Hyderabad. Valsad शहर हैदराबाद से किस दिशा में स्थित है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following currency used in Abu Dhabi. निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा अबू धाबी में प्रयोग की जाती है? तो आपके पांचवे का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, दिरहम। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, चेराव नृत्य में लोग एक दूसरे के सामने जोड़े में जमीन पर बांस की डंडियां पकड़कर बैठते हैं। जैसे ही ढोल बजता है बांस जमीन पर धंस जाते हैं। नर्तक बांस की डंडियों से अंदर और बाहर कदम रखते हैं और ताल पर नृत्य करते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में चेराव नृत्य किया जाता है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मिजोरम। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, rain water from the roof top was conserved and used for recharge of groundwater. This traditional method was used by which of the following states? छत के ऊपर से वर्षा जल को संरक्षित किया जाता था और भूजल के पुनर्भरण के लिए उपयोग किया जाता है। इस पारंपरिक पद्धति का प्रयोग निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा किया गया था? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, राजस्थान। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, Brahmaputra river flows through which of the following states in India. Brahmaputra नदी भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर बहती है? तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश और आसाम।
आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, family plays an important role in socialization of the young generation. In this regard the family is an agency of. परिवार युवा पीढ़ी के समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस संबंध में परिवार एक एजेंसी है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, यह प्राथमिक समाजीकरण, प्राइमरी सोशलाइजेशन। आपका 10th question आया था, many movements have endorsed the need to save the environment. Who among the following played a crucial role in the Chipko Andolan of the 1970s? कई आंदोलनों ने पर्यावरण को बचाने की आवश्यकता का समर्थन किया है। निम्नलिखित में से किसने 1970 के दशक के चिपको आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो आपका 10th का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सुंदरलाल बहुगुणा। आपका 11th question आया था, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात राज्यों में बड़े बांधों के निर्माण के कारण स्वदेशी लोगों को अपने आवासों से बाहर निकलने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस तरह के आंदोलन को कहा जाता है। तो आपका 11th का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। आपका 12th question आया था, हम पके हुए भोजन को लंबे समय तक खुला या बिना प्रशीतित नहीं छोड़ना चाहिए। पके हुए भोजन के खराब होने के लिए कौन से एजेंट जिम्मेदार हैं? आपका 12th का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बैक्टीरिया। आपका 13th question आया था, प्रत्येक पैक किए गए खाद्य पदार्थ पर पैकिंग की तारीख अंकित होती है क्योंकि? तो आपका 13th का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। प्रत्येक खाद्य पदार्थ का अपना जीवन होता है। खाद्य पदार्थों के प्रसंस्करण और पैकेजिंग के दौरान कुछ परिरक्षकों का उपयोग किया जाता है। एक निश्चित अवधि के बाद इसमें कुछ रोगजनक खराब होने के लिए विकसित होते हैं। हमें एक्सपायर्ड खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। आपका 14th question आया था, मच्छरों के प्रसार को रोकने के लिए कई तरीकों का सुझाव दिया जाता है। एक ऐसी विधि का पता लगाएं जो निम्नलिखित में से मच्छरों के प्रजनन की जांच नहीं करती है। तो आपका 14th का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मच्छरदानी का प्रयोग। आपका 15th question आया था, डॉक्टर डायरिया के रोगियों को सलाह देते हैं कि एक चुटकी नमक और चीनी के साथ उबला और ठंडा पानी खूब पिएं, क्योंकि? तो आपका 15th का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, केवल बी और सी। चीनी और नमक के संयोजन को आसानी से अवशोषित किया जा सकता है। उबलता पानी पानी को रोगाणु मुक्त बनाता है।
आपका 16th question आया था, कक्षा तीसरी में एक शिक्षक जोसफ हम जो खाना खाते हैं अध्याय पढ़ाते समय विद्यार्थियों से इस बात पर चर्चा करने के लिए कहते हैं कि उन्होंने कल क्या खाया। इस चर्चा का उद्देश्य क्या है? तो आपका 16th का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, खाद्य विविधता पर पहलुओं को साझा करना। आपका 17th question आया था, कक्षा 4 अध्याय 5 एंटिया एंड the honey bees में अनीता कुशवाहा की एक सच्ची कहानी उन्हें एक गर्ल स्टार के रूप में उजागर करते हुए सुनाई गई है। ऐसी पहल का सबसे उपयुक्त उद्देश्य क्या है? तो आपका 17th का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। बालिका शक्ति दिखाना गतिशील है और समानता और सशक्तिकरण के बारे में बहुत कुछ बताता है। Showing girls power is dynamic and speaks volume about equality and empowerment. आपका 18th question आया था, चौथी कक्षा में the world in my home के अध्याय में अक्षय की कहानी बताती है कि कैसे उसकी दादी उसे अनिल के घर खाने पीने से मना करती है। इस कहानी से बच्चे क्या महत्वपूर्ण संदेश सीखते हैं? तो आपका 18th का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा। जातिगत भेदभाव और अस्पृश्यता का अस्तित्व, existence of caste discrimination and untouchability. आपका 19th question आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन EVS में सहकर्मी मूल्यांकन को परिभाषित करता है? तो आपका 19th का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। यह जोड़े या समूहों में अन्य छात्रों का आकलन करने वाले छात्रों पर केंद्रित है। It focuses on students assessing other students in pair और इन ग्रुप्स। आपका 20th question आया था, तीसरी कक्षा के अध्याय वर्क we do में दीपाली की कहानी पर ध्यान केंद्रित करना है। तो आपका 20th का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। घरेलू कार्यों में जेंडर पूर्वाग्रह की अवधारणा, the concept of gender bias in household work. आपका 21st question आया था, मौखिक इतिहास समाज के विशिष्ट समूहों के अनुभवों को समेटने का एक महत्वपूर्ण साधन है। इस संदर्भ में उस कथन को इंगित करें जो इसके उपयोग को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। तो आपका 21 का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। शिक्षक छात्रों से स्वतंत्रता संग्राम के बारे में दादा दादी के अनुभव एकत्र करने के लिए कहते हैं। आपका 22 क्वेश्चन आया था, अंतरिक्ष को समझने के लिए एक छात्र के लिए मानचित्रण कौशल आवश्यक है। सुझाव दे कि मानचित्रों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो आपका 22 का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, बी एंड डी। हम वस्तुओं, दीवारों, सड़कों आदि को दिखाने के लिए प्रतीकों का उपयोग करते हैं। मानचित्र में उत्तर दिशा ऊपरी हाशिए की ओर होता है, which means कि हमारी जो नॉर्थ होती है वो ऊपर होता है, जो साउथ होता है वो नीचे होता है, जो पूर्व होता है ये हमारा राइट हैंड साइड होता है और जो हमारा पश्चिम होता है वो हमारा लेफ्ट हैंड साइड होता है। East, west, north and south, इस तरह हम डायरेक्शन पता करते हैं। आपका 23rd question आया था, पानी की कमी के मुद्दे और किसी भी क्षेत्र पर इसके प्रभाव पर चर्चा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा संसाधन है? तो आपका 23 का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स। आपका 24th question आया था, EVS सीखने वाले छात्रों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपका 24th का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्र सर्पिल तरीके से सीखते हैं। प्रत्येक छात्र एक अद्वितीय व्यक्ति होता है, वह अपने तरीके से सीखता है और परिस्थितियों का जवाब देता है। आपका 25th question आया था, छात्रों के सीखने का आकलन करने के लिए पोर्टफोलियो एक महत्वपूर्ण मूल्यांकन उपकरण है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पोर्टफोलियो को अधिक उपयुक्त तरीके से परिभाषित करता है? तो आपका 25th का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। समय की अवधि में एक छात्र के काम का संग्रह आमतौर पर दिन प्रतिदिन के कार्य या छात्र के सर्वोत्तम कार्य का चयन। आपका 26th question आया था, संघर्ष के मुद्दे अक्सर कक्षा में सामने आते हैं। एक शिक्षक के रूप में जब कोई छात्र सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दे को चर्चा के लिए लाता है तो आप कैसे प्रतिक्रिया देंगे? तो आपका 26 का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्र से कहें कि वह अपना अनुभव साझा करे और कक्षा में उसे संबोधित करने का प्रयास करे। आपका 27th question आया था, एक शिक्षिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी पौधों के बारे में समझ विकसित करें। निम्नलिखित में से उसे क्या करने की आवश्यकता है? आपका 27th का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। छात्रों को अपने साथ स्कूल के बगीचे में जाने के लिए कहती है और सभी पौधों की पहचान करने को बोलती हैं। आपका 28th question आया था, फराह कक्षा तीसरी के छात्रों को संचार के साधन विषय पढ़ाते समय शिक्षार्थियों के बीच पूछताछ को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति का उपयोग करती है? तो आपका 28th का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा।
A and C. छात्रों को संचार के साधनों के चित्र एकत्रित करने और वर्गीकृत करने के लिए कहते हैं। छात्रों को संचार के साधनों के अपने अनुभव बताने के लिए कहता है और उनके साथ चर्चा करता है। आपका 29th question आया था, कक्षा तीसरी के अध्याय फ्लाइंग हाई में पक्षियों के विषय पर चर्चा करते हुए एक शिक्षिका टीना छात्रों से अपने परिवेश में पक्षियों और उनकी विशेषताओं का निरीक्षण करने के लिए कहती है। इस गतिविधि का उद्देश्य है। तो आपका 29th का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। पक्षियों में छात्रों की रुचि विकसित करें, develop interest of students in birds. आपका 30th question आया था, EVS शिक्षिका सीमा ने छात्रों से अपने चारों ओर धातु की कलम, स्टील की चम्मच, प्लास्टिक की चम्मच जैसी वस्तुओं को इकट्ठा करने के लिए कहा और वस्तुओं को एक एक करके पानी की बाल्टी में डालकर देखें कि वे तैरती हैं या डूबती हैं। छात्रों ने उससे पूछा कि स्टील का चम्मच क्यों डूबता है लेकिन प्लास्टिक का चम्मच तैरता रहता है। उससे उन्हें समझाने के लिए घनत्व का परिचय देना आवश्यक नहीं समझा, क्योंकि तो आपका 30th का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। वे घनत्व के बारे में वैकल्पिक अवधारणाएं बनाते हैं। They form alternate conceptions about density. तो दोस्तों, आज हम लोगों ने 29 दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस EVS के कर लिए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें।
आज हम 21 जनवरी CTET paper 1 के फुल 30 क्वेश्चन EVS के करेंगे। तो आपका इसमें पहला क्वेश्चन आया था, हमारे देश के निम्नलिखित में से किस एक भाग में अधिकांश लोग अपने आंगन में टैपियोका और नारियल उगाते हैं और इनका उपयोग करके वे अपना स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं? तो ये काम केरल के लोग करते हैं। इसका option first will be correct. आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, पक्षियों की एक ऐसी विशेष प्रजाति का नाम जिसका नर पक्षी कई सुंदर घोंसले बनाता है और मादा पक्षी अपने अंडे देने के लिए एक घोंसला चुनती है। तो इसका option 4 will be correct, weaver bird, बुनकर पक्षी या वीवर पक्षी। आपका थर्ड क्वेश्चन दिशा से रिलेटेड था, डायरेक्शन बेस्ड था। आपका घर एक्स पर स्थित है और आपके पिता की दुकान वाई पर स्थित है। हालांकि आपके पिता की दुकान ठीक विपरीत है, लेकिन आप बीच में गहरी नहर के कारण सीधे नहीं जा सकते, इसलिए आप पहले 200 मीटर दक्षिण की ओर जाते हैं, फिर 150 मीटर लंबा पुल जो कि है पूर्व की ओर, और अंत में आप पिता की दुकान पर पहुँचे जो उत्तर की ओर 200 मीटर पर है। वाई के संदर्भ में आपके घर की न्यूनतम दूरी और उसकी दिशा क्रमशः है। तो जो इसका ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, एक डॉक्टर ने एक व्यक्ति को एक डॉक्टर ने एक व्यक्ति को दवा के साथ रोजाना हरी पत्तीदार सब्जियां, आंवला और गुड़ खाने की सलाह दी। तो आपको बताना था कि वह किससे पीड़ित है। तो इसका option first is correct, anaemia से पीड़ित है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, bronze is a alloy whose main constituents are, कांस्य एक मिश्र धातु है जिसके मुख्य घटक है। तो इसका ऑप्शन सेकंड is correct, तांबा और टिन, कॉपर एंड टिन। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन स्टेटमेंट रिलेटेड था। इसमें आपके 4 स्टेटमेंट्स दिए गए थे और बताना था कि आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो अबाउट पश्मीना, तो आपका जो सिक्स्थ का option fourth will be correct. एक पश्मीना शॉल 6 स्वेटर जितना गर्म होता है। जिन बकरियों से नरम पश्मीना ऊन एकत्र की जाती है वे 5000 मीटर के बहुत ऊंचे पहाड़ों पर पाई जाती है। बकरी के शरीर पर गर्म बालों का एक कोट उगता है और उसे अत्यधिक ठंड से बचाता है। तो आपका फोर्थ ऑप्शन ABC correct होंगे। एंड आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, भुज गुजरात में आए भूकंप में किस वर्ष 1000 लोग मारे गए थे? तो आपका सेवेंथ का क्वेश्चन का ऑप्शन होगा सेकंड, 2001। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, हमारे देश की राजधानी के स्थान के संबंध में हिमाचल प्रदेश की राजधानी और मध्य प्रदेश की राजधानी स्थित है। तो ये भी आपका डायरेक्शनल क्वेश्चन था। तो इसका एट्थ का option first will be correct, उत्तर और दक्षिण। आपका नाइन्थ क्वेश्चन था, शिमला में रहने वाला एक व्यक्ति अपने भोपाल और फिर गांधीनगर जाना चाहता है, उसकी यात्रा की दिशा सबसे पहले होगी। तो ये भी आपका डायरेक्शनल था। तो आपका इसका option third will be correct, दक्षिण और फिर पश्चिम की ओर। आपका 10th question आया था, हमारे देश का वह राज्य या संघ राज्य क्षेत्र जिसका अरब सागर पर तट है। तो 10th का option second will be correct, Karnataka. आपका 11th question आया था, चेराव नामक एक विशेष प्रकार का नृत्य के लोगों द्वारा किया जाता है। ये सारे आपके, आप NCERT पढ़िए, NCERT में ये सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए गए हैं, गिवन हैं। तो ये सारे हमारे 8 तक की NCERT से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपका 11th का जो ऑप्शन करेक्ट है वह है आपका सेकंड, मिजोरम। आपका 12th question आया था, भारत के मानचित्र पर यदि हम कोलकाता से पुडुचेरी तक एक सीधी रेखा AB खींचते हैं तो बिंदु B के संबंध में बिंदु A की दिशा क्या होगी? ये भी आपका डायरेक्शनल बेस था। तो आपका 12th का फोर्थ ऑप्शन is correct.
उत्तर पूर्व, नॉर्थ ईस्ट। आपका 13 क्वेश्चन आया था, उस महिला एथलीट का नाम बताइए जिसने 12 साल की उम्र में भारोत्तोलन शुरू किया, 130 किलो वजन उठाने में सफल रही और अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में 29 पदक जीते। तो आपका इसका option 4th is correct, Karnam Malleswari. आपका 14th question आया था, एक पर्यटक 10 नवंबर 2001 को एर्नाकुलम टाउन से वडोदरा के लिए ट्रेन में चढ़ा। ट्रेन एर्नाकुलम टाउन से 10:40 रवाना हुई और 12 नवंबर 2021 को 2:10 पर बड़ोदरा पहुंची। यदि दोनों शहरों के रेलवे स्टेशनों के बीच की दूरी 1896 किलोमीटर है तो यात्रा के दौरान ट्रेनों की औसत गति फाइंड करनी थी। तो ये आपका टाइम डिस्टेंस स्पीड वाला क्वेश्चन है, आप इसको फाइंड करेंगे तो आपका 14th का ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। आपकी स्पीड जो आएगी, औसत एवरेज स्पीड आएगी, वो आएगी 48 किलोमीटर पर आवर। आपका 15th question आया था, मसालों का एक समूह जिसका प्रत्येक सदस्य केरल में उगाया जाता है। तो जो 15th का ऑप्शन करेक्ट है वह है आपका सेकंड, तेजपत्ता, काली मिर्च, इलायची। आपका 16th question आया था, EVS के संबंध में बच्चा अपने परिवेश को देखता है या in relation to EVS the child looks at his environment. तो आपका 16th का option second will be correct, समग्र रूप में। आपका 17th question आया था, curriculum of EVS has been designed, EVS का पाठ्यक्रम तैयार किया जाता है। तो आपका 17th का option third is correct. On themes, आप बुक ओपन कीजिएगा आप NCERTs वगैरह की, तो वो थीम्स पर ही उनके ऊपर थीम्स पे ही वो पार्ट दिए गए हैं पाठ्यक्रम, वो तो बेसिकली वही पूछा गया था। आपका 18th question आया था, NCF 2005 कक्षा थर्ड से फिफ्थ तक के EVS को ऐसे विषय के रूप में देखता है जो कि अवधारणाओं और मुद्दों को एकीकृत करता है। तो 18th का ऑप्शन आपका थर्ड is correct. विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा। आपका 19th question आया था, EVS शिक्षक को अपनी EVS कक्षा में निम्नलिखित में से किस चुनौती का सामना करना पड़ सकता है? तो 19th का 4 ऑप्शन is correct, केवल ABC।
ABC। उसकी कक्षा के बहुसांस्कृतिक आयाम, प्रत्येक छात्र की भावना और हर किसी का समुदाय, संस्कृति और जीवन शैली। तो ऑप्शन आपका फोर्थ is correct. आपका 20th question आया था, प्राथमिक स्तर पर EVS पढ़ाने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट था वो था दूसरा, छात्रों को उनके पर्यावरण का पता लगाने के लिए बहुत जगह प्रदान करें या अवसर प्रदान करें। Provide lot of space to students to explore his or her environment. आपका 21st question आया था, family and friends in EVS curriculum is, EVS पाठ्यक्रम में परिवार और मित्र हैं। तो आपका 21st का option first will be correct, theme. आपका 22nd question आया था, meaningful EVS learning can only be made possible if, अर्थपूर्ण शिक्षा, अर्थपूर्ण EVS अधिगम तभी संभव हो सकता है। तो इसका ऑप्शन फर्स्ट is correct, विद्यार्थियों के स्थानीय अनुभव विद्यालय के अनुभव से संबंधित होते हैं। आपका 23rd question आया था, in the learning of EVS activities conducted by the teachers should be followed by dash for authentic and meaningful learning. EVS सीखने में प्रमाणित और सार्थक सीखने के लिए शिक्षकों द्वारा संचालित गतिविधियों का डैश द्वारा पालन किया जाता है। तो 23rd का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका पहला, डिस्कशन, चर्चा, वाद विवाद, चर्चा। 24th का क्वेश्चन जो आया था वो था आपका learning through group activities is performed in EVS classes because, समूह गतिविधियों के माध्यम से सीखना EVS कक्षाओं में किया जाता है क्योंकि, तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका थर्ड, यह छात्रों के बीच साथियों और सामाजिक शिक्षा प्रदान करता है और सुधारता है। आपका 25th question आया था, which of the following indicates skill process in learning of EVS. निम्नलिखित में से कौन EVS सीखने में कौशल प्रक्रिया को इंगित करता है? जो 25th का ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट, वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन। आपका 26 जो क्वेश्चन आया था वो था छात्रों द्वारा EVS सीखने में माता पिता और समुदाय की भागीदारी को बढ़ावा देने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। तो 26 का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट, शिक्षकों को छात्र की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि जानने का अवसर प्रदान करना। आपका जो 27th question आया था वह था प्राथमिक स्तर पर EVS कक्षा में चुनौतियों और मुद्दों को बहुत अच्छी तरह से संबोधित किया जा सकता है। तो 27th का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था बहस के बाद चर्चा।
debate followed by discussion. आपका 28th question आया था, qualitative assessment of children learning in EVS can be done by. EVS में बच्चों के सीखने का गुणात्मक मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो 21st का option first will be correct, केवल ए और बी। बच्चों के बीच विचारों का रिकॉर्ड, अवलोकन रिपोर्ट एंड प्रक्रिया कौशल का अवलोकन। आपका 29th question आया था, which of the following is a formative assessment tool in EVS। निम्नलिखित में से कौन EVS में एक प्रारंभिक मूल्यांकन उपकरण है? तो इसका आपका ऑप्शंस होंगे पोर्टफोलियो, उपाख्यानात्मक रिकॉर्ड, रेटिंग स्केल, अवलोकन एंड रिकॉर्डिंग। मतलब आपका fourth option will be correct. So दोस्तों, आज हमने 21 जनवरी के EVS के पूरे 29 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। आपके इस जेस्चर से मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। So thank you for watching the video.